बात करते हैं राशी नमबर 11 कुम्भ यानिक अक्वेरियस की कुम्भ राशी वलों आज आपके दिमाग में कई तरहे के विचार आ सकते हैं कोई जरूरी काम बनते बनते बिगड सकता है और कुछ काम बनते वे नजर भी आ सकते हैं संतान पक्ष के अगर बात की जाए तो बच्चे आपको सफलता का स्वादिच खाएंगे और आपकी खुशी जो है वो असी मित हो जाएगी घर पर छोटी पाटी का आयोजन भी आप कर सकते हैं बच्चों की खुशी के कारण नए काम करने के अगर आप सोच रहें तो आपको आगे धनलाब के अफसर जरूर मिल सकते हैं क्योंकि समय अभी आपके पक्ष का बना हुआ है दोस्तों के बीच आईवी खटास भी आज दूर हो सकती है जरूरत मंद को कुछ दान करें आपके धन में बढ़ोतरी हो सकती है कुछ लोग सोच सकते हैं कि आप नया सीखने के लिए काफी उम्र दरास हो चुके हैं लेकिन यह सच्चाई से बहुत परे है क्योंकि कोई भी उम्र सीखने के लिहास से ज़ादा नहीं होती आप अपने तेज और सक्रिय दिमाग की वज़े से कुछ भी आसानी से सीख सकते हैं और उसे अपलाई भी कर सकते हैं उधार मांगने वाले लोगों को कोशिश करके नजरणदास करें क्योंकि दियावा पैसा बापिसाने के उम्मीद नहीं होगी आपका लापरवार रविया आपके माता पिता को कुछ दुखी कर सकता है इसलिए माता-पिता का सम्मान करें और कोशिश करें कि आप उनकी बातों और उनके पद्धिजनों पर चलें कोई भी नई परियोजना, कोई भी नई प्लानिंग पर काम शुरू करने से पहले आप अपने पेरेंट्स की राय भी जान लें व्यक्तिकत मार्क दर्शन अपने पेरेंट्स का, अपने बड़ूं का आपके रिष्टों में सुधार ला सकता है अगर आज आप ट्रेविल करने की सूच रहे हैं तो आपको अपने सामान की, अपने लगेच की अतरिक्त सुरक्षा करने की ज़रूरत है क्योंकि समय इंकित कर रहा है कि आपका सामान गायब हो सकता है तो चलिए बात कर लेते हैं आज के शुभाशुब की आज के लिए आपका शुब अंक रहेगा पांच, शुब रंग रहेगा हरा, शुब दिशा रहेगी उत्तर, शुब समय रहेगा शाम को तीन बज़े से लेके शाम साड़े चार बज़े तक का और उपाय के तौर पर आप क्या करें? गणपती पर लाल चंदन से तिलक करें